हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे और खुश भी होंगे। आज हमारा cake बहुत सिंपल bakery style का cocktail fruit cake, easy decoration है, इजीली बना सकते हैं आप। दो पाउंड का cake है, वनीला स्पॉन्ज है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ चेंज के पैन में cake हमने पहले से ही बेक करके रखा है। दो अंडों की रेसिपी यहाँ हमने इस्तेमाल की है, मींस दो अंडों से cake रेडी किया है। जो रेसिपी आपको दी है वन एग की, उसी को डबल करके दो अंडों से ये चेंज के पैन में cake रेडी किया है। cake को डिमोल्ड कर लेंगे। यहाँ पैन को हमने बटर पेपर नहीं लगाया, इसलिए साइड से cake को लूज कर रहे हैं। साइड्स पर बटर पेपर नहीं लगाया, नीचे बटर पेपर पैन को लगा हुआ था। तो बहुत सॉफ्ट और मॉइस्ट cake बेक हुआ है। अब cake को करेंगे कट। तो यहाँ हम अपने तमाम व्यूवर्स को eid mubarak कहते हैं और ये हमारा cake भी ईद का cake ही है, ईद की मुनासबत से। तो देखिए कितना सॉफ्ट cake बेक हुआ है। जब cake को कट करते हैं तो ही पता चल जाता है cake किस तरह का बेक हुआ है। यहाँ आप तीन लेयर में कट करना चाहते हैं तो आपकी मर्जी, चार लेयर में कट करना चाहते हैं तो भी जैसे आपको पसंद हो। हम चार लेयर में कट कर रहे हैं। सिंपल bakery style का cake है। तो देखिए cake कट हो चुका है। हम cake को तीन लेयर में रेडी करेंगे। अब ये Fruit cocktail है, ओपन करेंगे कैन को और सिरप अलग करेंगे। यहाँ आपकी मर्जी है, आप कॉकटेल के सिरप से भी cake को सोक कर सकते हैं या शुगर सिरप से सोक कर सकते हैं, आपके टेस्ट पर डिपेंड करता है। तो थैंक यू सो मच हमारे तमाम उन व्यूवर्स का जिन्होंने ढोलकी cake को बहुत पसंद किया है। इसी तरह अपना प्यार देते रहें, हमें बहुत खुशी होती है। अब हम सात इंच का केक बोर्ड ले लेंगे, क्रीम लगाएंगे बोर्ड पर और पहली लेयर लगाएंगे और कॉकटेल वाले सिरप से हम cake को सोक कर रहे हैं।
तो आज के दिन हमारे तमाम व्यूवर्स खुश रहें अपने घरों में। हमारी बहुत सारी दुआएं हैं। आप पहली लेयर पर क्रीम स्प्रेड करेंगे। अच्छा, आपको यहाँ ये बताएंगे, जब कॉकटेल या Pineapple वाला cake आपको बनाना है तो थोड़ी थोड़ी cream cake पर अप्लाई करेंगे, क्योंकि अगर मोटी लेयर में cake पर क्रीम लगाएंगे तो फिर जब Pineapple या कॉकटेल लगाएंगे उसको भी क्रीम लगाकर सेट करना होता है। अब हम Pineapple सेट करेंगे। जितना आप cake की लेयर में Pineapple या कॉकटेल लगाना चाहते हैं आप लगा सकते हैं। हम कॉकटेल लगा रहे हैं, आपको अगर Pineapple पसंद हो आप वो लगा सकते हैं। अब यहाँ देखिए, हमने कॉकटेल के ऊपर भी क्रीम लगाई है और ऊपर हमने cake रखा है। अगर हम क्रीम नहीं लगाएंगे कॉकटेल के ऊपर तो cake की लेयर अच्छी तरह सेट नहीं होगी। दूसरी लेयर पर भी क्रीम लगाएंगे। अब दोबारा कॉकटेल सेट करेंगे। हमारे तमाम व्यूवर्स जिन्होंने हमारी कल की cakedecoration की वीडियो नहीं देखी, ज़रूर देखिए, बहुत आपके काम आएगी जब आप cake की डेकोरेशन करेंगे। बहुत आसान है, बहुत जल्दी रेडी होने वाली है। कल की वीडियो पर नादिया बरूड, उन्होंने कमेंट किया वेरी नाइस, और उन्होंने कहा आप सबको eid mubarak. तो thank you so much Nadia इतने प्यारे कमेंट के लिए। ढोलकी cake पर अस्मा करीम, उन्होंने बहुत प्यारा मैसेज किया है, thank you so much. Maya's home cooking, उन्होंने बहुत प्यारे मैसेजेस किए हैं, थैंक यू सो मच। अब cake को हम क्रम कोट कर रहे हैं और क्रम कोट करने के बाद cake को रखेंगे फ्रिज में।
खान गेमिंग, उन्होंने बहुत सारे हार्ट्स भेजे हैं ढोलकी cake पर, थैंक यू सो मच। बिनते हवा, उन्होंने बहुत तारीफ़ की है ढोलकी cake की, thank you so much. Ayesha Asim, उन्होंने cake की बहुत तारीफ़ की है, थैंक यू सो मच। और हमारे बहुत सारे व्यूवर्स ईद की तैयारियों में मसरूफ़, ईद की खुशियों में मसरूफ़, बहुत सारे हमारे व्यूवर्स के कमेंट्स नहीं आ रहे। आकिब असगर, लिवर गेमिंग, तहमीना आरज़ू, तो अब हम cake को फाइनल कवर कर रहे हैं। आमना शेख, उन्होंने ब्राउनी की वीडियो पर कमेंट किया है कि वो ब्राउन शुगर की जगह वाइट शुगर इस्तेमाल कर सकते हैं। जी बिल्कुल, आप वाइट शुगर इस्तेमाल कर सकते हैं। और उन्होंने ये भी पूछा है कि अगर पतीले में ब्राउनी बेक करें तो कितने टाइम के लिए? तो टाइम तो वही होगा जो ओवन का होगा, बल्कि हो सकता है कि आपको ये जल्दी पतीले में बेक हो जाए, क्योंकि ओवन बड़ा होता है, टाइम लगता है, पतीले में स्पेस कम होती है तो जल्दी बेक हो जाता है। तो बस आप 15 से 20 मिनट का टाइम रखें, आप 15 मिनट में ब्राउनी को चेक कर लीजिएगा। यहाँ हमने cake कॉम से साइड का डिज़ाइन बना दिया है cake पर। अब वन एम नोज़ल से cake के ऊपर डिज़ाइन बनाएंगे। आप कोई भी नोज़ल इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत सिंपल, बहुत easy cake, डिज़ाइन भी बहुत इजी, आप जैसे मर्जी डिज़ाइन बना सकते हैं। तो यहाँ देखें आप साइड का बॉर्डर भी रेडी करेंगे। यहाँ आयशा आसिम, उन्होंने ढोलकी cake पर कमेंट किया है, फुल वीडियो देखते कितने पाउंड का cake है एंड टिन साइज क्या है। ये पाँच इंच का टिन था और cake तीन पाउंड का था ये, बस इसलिए। अब cake के ऊपर eid mubarak का टैग लगाएंगे। तो देखिए खूबसूरत सा cake रेडी। आप भी इस तरह बहुत आसानी के साथ cake रेडी कर सकते हैं।
तो कैसा लगा आपको हमारा ये simple bakery style cake? Comment box में अपनी राय का इजहार कीजिएगा। हमारे चैनल को अब तक लाइक नहीं किया तो लाइक सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। बेल आइकन को दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और ये हम डिब्बे में आपको पैकिंग करना भी बता रहे हैं। इस तरह के बॉक्सेस आपको पेपर मार्केट में अवेलेबल हैं। बहुत अच्छा मटेरियल है इन बॉक्सेस का। पेपर मार्केट से आपको cake के बॉक्सेस, cake के बोर्ड, cake के ब्राउन बैग्स, हर एक चीज़ अवेलेबल है। यहाँ हमने ब्राउन बैग पर स्टिकर लगा दिया है, cake को हमने ब्राउन बैग के अंदर रख दिया है। तो चलती हूँ, दुआओं में याद रखिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।